ओम शांति। आज 8 जनवरी 2024 है। आज के Slogan के अंदर एक छोटा सा Slogan है, जो कर्म हम करेंगे हमें देख और करेंगे। इसका भावार्थ क्या है, आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। दूसरों को देखने के बजाय स्वयं को देखो और याद रखो, जो कर्म हम करेंगे हमें देख और करेंगे। हमारा लक्ष्य है स्व परिवर्तन से विश्व परिवर्तन। अगर हमें दूसरों को बदलने की शुभ इच्छा रखते हैं तो पहले मुझे स्वयं को, अपने आप को बदलना होगा। और अपने आप को बदलने के लिए पहले अपने अंतर मन में झांकना होगा, अपने आप को देखना होगा। अपने आप को देखना अर्थात अपने अंदर की विशेषताएं, गुण और जो भी अच्छाई है उसे देखना, उसे हर कार्य में लगाना और उसके साथ-साथ अपने अंदर की कमी कमज़ोरियों को भी जानना, पहचानना। कौन सी कमी है, कौन से अवगुण है, कौन सी खामियां हैं, कहाँ कहाँ पर ये अवगुण पार्ट में प्ले होता है, इस चीज़ को जानकर देख करके उसे बदलना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। परंतु ह्यूमन नेचर यही कहता है कि हम स्वयं को कम देखते हैं, दूसरों को ज़्यादा देखते हैं। लेकिन दूसरों का भी क्या देखते हैं, उनकी अच्छाइयों को कम और उनकी बुराइयों को, उनकी कमी कमज़ोरियों को ज़्यादा देखते हैं। और इसी कारण से न स्वयं बदल पाते हैं और ना ही दूसरों को बदल पाते हैं। कारण, इसका कारण यही है कि जब हम दूसरों की कमी कमज़ोरियों को, अवगुणों को देखते हैं तो न केवल ये आंखें उनकी कमियों को देखते, परंतु देखने के साथ-साथ उनकी कमियों के बारे में मन में चिंतन चलता रहता है। और जब मन में चिंतन चलता है, जो सोचते हैं वही हम खुद बन जाते हैं। अर्थात उनकी कमी कमज़ोरी देखना यानी उनकी कमी कमज़ोरियों को अपने अंदर अपने आप ही बिना सोचे समझे ही धारण कर लेना। इसलिए बाबा कहते हैं स्वयं को देखो, किसी और को ना देखो। किसी और को देखना है यदि तो उनकी गुण विशेषताओं को देखो, लेकिन स्वयं को पहले झांको, स्वयं की विशेषताओं के साथ-साथ अपने अवगुणों को देख करके उसे परिवर्तन करो। तो जो मैं करूँगा या करूँगी, मुझे देख करके सब करेंगे। यानी जो मैंने परिवर्तन किया है, श्रेष्ठ कदम उठाए हैं, उन्हें देख करके और भी प्रेरित होंगे और भी मेरे जैसे अच्छे गुणवान बन जाएंगे। ओम शांति।